दोस्तों, you can heal your life इस बुक की लेखिका louise hay बताती है कि हमारे शरीर में जितनी भी बीमारियां होती है उनके लिए हम खुद ही जिम्मेवार होते हैं। हमारे हर विचार को, हर शब्दों को हमारे शरीर की हर कोशिकाएं रिस्पॉन्स देती है। मनोवैज्ञानिक भी कहते हैं कि हमारी 90 से 95% बीमारियों का कारण मानसिक होता है। आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम देखेंगे you can heal your life इस किताब की लेखिका louise hay की लाइफ स्टोरी कि किस तरह से मानसिक कारणों से उन्हें cancer हुआ था और उसे बिना ऑपरेशन किए किस तरह से उन्होंने पॉजिटिव विचारों के बलबूते पर पूरी तरह से ठीक किया था। ऐसे कौन से विचार उन्होंने किए जिससे उनका cancer ठीक हुआ। उसके बाद हम देखेंगे हमें जो अलग-अलग शारीरिक बीमारियां होती है वे कौन से निगेटिव विचारों से होती है और उन्हें ठीक करने के लिए हमें कौन से पॉजिटिव विचार करने चाहिए। हेलो दोस्तों, मैं self Shriniwas Marathe, motivational speaker, mindship trainer और आपका अपना दोस्त। दोस्तों, अगर आपको इसी तरह से माइंड, बॉडी एंड सोल से संबंधित किताबों की समरीज एंड उनका रिव्यू चाहिए तो बहुत जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फटाफट हम आगे बढ़ते हैं। यह लुइस की लाइफ स्टोरी हम देखेंगे। You can heal your life ये जो किताब है दोस्तों, इस किताब में एक स्पेशल लेसन है उनकी खुद की स्टोरी का कि किस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी जी और किस तरह से उन्होंने विचारों के बलबूते पर ज़बरदस्त सफलता हासिल की। तो ये लुइस का जो बचपन है पूरी तरह से फिजिकल एंड सेक्सुअल अत्याचारों से भरा पड़ा है और उसी के साथ बहुत सारे श्रमों से भी। ये लुइस जब बहुत छोटी थी तो उनकी माँ ने दूसरी शादी की, तो उनके जो सौतेले पिताजी थे वो ये लुइस से बहुत नफरत करते थे क्योंकि वो उनकी खुद की बेटी नहीं थी, उसे बहुत सारा काम लगाते थे, आ, मारते थे, मारपीट करते थे उसे। जब वो छोटी थी तो उनके ही पड़ोस में एक बुजुर्ग व्यक्ति रहते थे, उस व्यक्ति ने इस छोटी बच्ची पे बलात्कार किया। उसे पंद्रह साल की सज़ा तो हुई, लेकिन ये लुइस को ही जिम्मेवार ठहराया जा रहा था और बहुत सारे साल जो है ये लुइस ने इस डर में बिताए कि कहीं वो व्यक्ति जब छूट कर आएगा तो मुझसे बदला लेगा। जब वो छोटी थी तो उसकी ये समझ खुद के प्रति हो चुकी थी कि मैं बिल्कुल भी अच्छी लड़की नहीं हूँ, मैं बदनसीब हूँ, जो बुरा हो सकता है वो मेरे साथ हो सकता है। इस तरह की सोच उनकी खुद के बारे में बन चुकी थी। खुद से और दूसरों से वो बहुत घृणा करने लगी थी। जब उसके ऊपर ज़्यादा अत्याचार होने लगे तो वो घर छोड़कर भाग गई और एक होटल में वेटर का काम करने लगी। वो प्यार की भूखी थी और अगर कोई उससे थोड़ा प्यार से बात करता है तो उसे वो अपना शरीर खुशी से दे देती थी और इसलिए उम्र के 16 साल में ही उसने एक बच्ची को जन्म दिया और उस बच्चे को संभाल पाना तो बड़ा मुश्किल था उसके लिए, और इसलिए जन्म देते ही उन्होंने अपनी बच्ची को दूसरे दाम्पत्य के नाम कर दिया। वो कहती है कि आ, मेरी बच्ची के बारे में मुझे ज़्यादा याद नहीं है, लेकिन उसका जो पैर का अंगूठा था ना वो बहुत बड़ा था, बिल्कुल मेरी तरह। अगर मैं उसे मिली ना तो मैं उसे तुरंत पहचान लूँगी। लेकिन बाद में उनकी बच्ची भी उन्हें कभी नहीं मिली ज़िंदगी में।
जब वो थोड़ी बड़ी हुई अठारह साल की, तो वो हॉलीवुड में चली गई मॉडलिंग करने के लिए। वहाँ पे पैसा तो उसे मिलने लगा, लेकिन खुद के बारे में जो उसके ख्यालात थे, खुद के प्रति की जो घृणा की भावना थी और दूसरों लोगों के प्रति, वो उसके मन में बरकरार थी। एक व्यक्ति भी आया उनके जीवन में जिससे उन्होंने शादी की, लेकिन ये व्यक्ति कैसे मुझसे प्यार कर सकता है, इतना अच्छा मेरे साथ कैसे घटित हो सकता है, इस तरह की कहीं ना कहीं विचार उनके दिमाग में हमेशा चलते रहते थे। और कुछ शादी के कुछ सालों के बाद उस व्यक्ति ने भी उससे डिवोर्स ले लिया। अब क्या करे ज़िंदगी में, ज़िंदगी जीने के लिए उनके पास कोई वजह नहीं बची थी। एक दिन वो ऐसे ही चर्च में गई मीटिंग्स अटेंड करने के लिए, वहाँ पे साइंस ऑफ रिलीजन सिखाया जा रहा था और जैसे उन्होंने वो मीटिंग अटेंड की तो उन्हें थोड़ा सा अच्छा लगा और हर रोज़ फिर वो मीटिंग्स अटेंड करने लगी। और आहिस्ता आहिस्ता उनको ये समझ में आने लगा कि हमारी जो ज़िंदगी है हमारे विचारों पर ही चलती है, हमारा हर कदम उसी दिशा में बढ़ता है जिस दिशा में हमारे विचार चलते हैं। और इतना ही नहीं, हमारे शरीर में जो भी बीमारियां होती है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे विचारों की वजह से होती है, क्योंकि हमारे शरीर में इतनी पावर होती है कोई भी बीमारी को खुद ठीक कर सकता है, बशर्ते निगेटिव विचार बीच में नहीं आना चाहिए, अदरवाइज हमारा शरीर ठीक से काम करना बंद कर देता है। और इसलिए वो कहती है कि हमारी जो भी बीमारियां होती है वो हमारे विचारों के वजह से ही बढ़ती है हमारे शरीर के अंदर। और उन्होंने बहुत सारी फिलॉसफी की किताबें पढ़नी शुरू की और वहाँ पे उस चर्च में वो खुद लेक्चर भी देने लगी, उन्हें लाइसेंस भी मिला लेक्चर देने का, वो वर्कशॉप्स लेने लगी और लोगों को ये सिखाने लगी कि हमारे विचार जो है कितने पावरफुल होते हैं और हमारी ज़िंदगी के ऊपर, हर डिसीजन के ऊपर, हमारे शरीर के ऊपर हमारे विचारों का कैसा असर होता है। लेकिन उसी दरमियान उन्हें कैंसर डिटेक्ट हुआ और डॉक्टर ने कहा आपको केमोथेरेपी लेनी पड़ेगी, आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा। लेकिन वो कहती है जब मैंने शुरू में मुझे पता चला कि मुझे कैंसर हुआ है, मैं तो बहुत डर गई, लेकिन मैं खुद दूसरों को बताती थी कि अच्छे पॉजिटिव विचारों से हम हमारे शरीर को हील कर सकते हैं, अच्छा कर सकते हैं। तो ये भगवान ने मुझे एक मौका दिया है मेरी बीमारी को ठीक करने का। तो डॉक्टर को कहती है कि मुझे ऑपरेशन नहीं करना है, मैं मेरे तरीके से इसे ठीक करना चाहती हूँ। शुरू में डॉक्टर तो नहीं माने, लेकिन बाद में डॉक्टर्स ने उन्हें तीन महीने की मोहलत दी और उसके बाद यह लुइस ने अपने ऊपर काम करना शुरू किया। वो कहते हैं कि बचपन से लेकर बहुत सारे लोगों ने मेरे ऊपर अत्याचार किया था और उनके प्रति नफरत की भावना बहुत ज़बरदस्त थी मेरे माइंड में। और वो जानती है, वो कहती है कि घृणा की भावना अगर वो खुद के प्रति हो या दूसरों के प्रति हो, वो अंदर से हमें खोखला कर देती है। अगर वो घृणा की भावना को हम हमारे शरीर से, मन से नहीं निकालेंगे तो कभी भी कोई भी बीमारी हम ठीक से ठीक नहीं कर सकते। और इसलिए सबसे पहला काम किया उन्होंने, सबसे पॉजिटिव काम वो ये कि अपने मन को बहुत ही पॉजिटिव बनाना शुरू किया, अपने मन को खाली करना शुरू किया निगेटिव विचारों से। तो उन्होंने उन सारे लोगों को माफ़ कर दिया जिन्होंने उनके ऊपर अत्याचार किया था।
दूसरा स्टेप उन्होंने लिया, वो हर रोज़ आईने के सामने जाती थी, खुद को देखती थी और कहती थी, लुइस आई लव यू, मैं तुझे प्यार करती हूँ, मैं खुद को एक्सेप्ट करती हूँ, मैं जैसी भी हूँ वैसे मैं खुद को एक्सेप्ट करती हूँ। वो कहती है कि बहुत बार लोग खुद को प्यार नहीं करते हैं, खुद को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, दिन भर किसी ना किसी कारण से खुद को दोष देते रहते हैं, कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली। मैं अच्छा नहीं हूँ, मेरी हाइट अच्छी नहीं है, मेरा कलर अच्छा नहीं है, मेरे आंखें अच्छी नहीं है, मेरी नाक अच्छी नहीं है, मैं तो किसी काम का ही नहीं हूँ, और न जाने ऐसे बहुत सारे रीज़न उन्हें मिल जाते हैं खुद को दोष देने के लिए। तो वो कहती है सबसे पहले हमें खुद से प्यार करना चाहिए, ये सबसे बढ़िया पॉजिटिव फीलिंग है, सबसे बढ़िया पॉजिटिव विचार है। और दूसरों को माफ़ करना चाहिए। ये जो सेल्फ लव की मिरर प्रैक्टिस है वो हर रोज़ करने लगी आईने के सामने खड़े होकर। उसके बाद फास्ट फूड की वजह से वो कहती है कि फास्ट फूड खाने की वजह से मेरे शरीर में जो जहर इकट्ठा हुआ था उसे बाहर निकालना भी ज़रूरी था। सिर्फ मन को ही पॉजिटिव करना ज़रूरी नहीं है, हमारे शरीर को भी, शरीर के अंदर भी जो विषैले तत्व है उनको भी बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है। तो एक आहार विशेषज्ञ की मदद से उन्होंने अपना खान पान पूरी तरह से चेंज किया। और उसके बाद छः महीने के बाद जब वो डॉक्टर के पास गई चेकअप के लिए दोस्तों, तो उनके शरीर में डॉक्टर को कैंसर का कोई भी नामो निशान नहीं मिला, वो पूरी तरह से ठीक हो गई। दोस्तों क्या हुआ, कैंसर जैसी इतनी बड़ी बीमारी को उन्होंने हरा दिया अपने पॉजिटिव विचारों के बलबूते पर। तो वो कहती है कि ऐसी बहुत सारी बीमारियां जो होती है दोस्तों, वो हमें हमारे विचारों की वजह से होती है, क्योंकि हमारा शरीर तो उन्हें ठीक करना चाहता है, लेकिन हमारे विचार, निगेटिव विचार हमारे शरीर को ठीक नहीं करने देते हैं। और सबसे ज़्यादा निगेटिव विचार आते हैं घृणा से, डर से। अगर हम डर डर के जी रहे हैं या घृणा से जी रहे हैं, घृणा चाहे वो खुद के प्रति हो या फिर दूसरों के प्रति हो, अगर घृणा है मन में तो बहुत सारे निगेटिव विचार हमें आने लगते हैं और हम शारीरिक ही नहीं मानसिक रूप से भी बीमार होने लगते हैं। तो आइए आगे हम जानते हैं कि हमारे शरीर में जो भी बीमारियां होती है वो कौन से निगेटिव विचारों की वजह से होती है और उन बीमारियों को ठीक करने के लिए हमें कौन से पॉजिटिव विचार करने चाहिए। सबसे पहले तो है दोस्तों बाल झड़ना। हमारे बाल क्यों झड़ते हैं? लेखिका बताती है कि बाल ये शक्ति का प्रतीक होते हैं, लेकिन जब हम तनावग्रस्त होते हैं और डरे हुए होते हैं तब हमारे गर्दन और कंधे की मांसपेशियां अखड़ जाती है, जिससे बालों के जो रूट्स होते हैं वहाँ ठीक से ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, जिससे बाल झड़ना प्रारंभ हो जाता है। और ये तनाव और डर की स्थिति बरकरार रही तो गर्दन और कंधे की मांसपेशियां हमेशा के लिए संकुचित हो जाती है, जिसका परिणाम होता है गंजापन। इसलिए हमेशा मन को शांत रखिए, आश्वस्त रहिए, हर रोज मस्तिष्क के मांसपेशियों को शिथिल कीजिएगा, सूचनाएं दीजिए कि मेरा मस्तिष्क बहुत शिथिल है, शांत है, और तुरंत असर दिखाई देना शुरू हो जाएगा आपको। यह प्रयोग आपको हर रोज करना है।
दूसरी बीमारी के बारे में हम देखेंगे दोस्तों, कान की बीमारी। कानों से हम सुनते हैं, लेकिन बहुत बार अगर जो हमारी सुनने की इच्छा नहीं है वो हम सुनते गए तो कानों में दर्द होना शुरू हो जाता है। कुछ घरों में बच्चों में अक्सर कानों में दर्द की समस्या होती है, क्योंकि बहुत बार घर में जो चल रहा है वह उन्हें सुनने की इच्छा नहीं होती है और उसे वो बदल भी नहीं सकते, इसलिए उन्हें कानों की समस्या होने लगती है। अगर हमेशा ही हम वो सुनते रहे जो सुनना नहीं चाहते हैं तो बहरेपन की भी समस्या निर्माण हो सकती है। इसलिए आपको यह अफर्मेशन लेने होंगे कि परमेश्वर की मैं सुनता हूँ, मैं ज़िंदगी का आनंद लेता हूँ, मैं हमेशा खुद से प्यार करता हूँ, मैं सारी बातें बहुत प्यार से सुनता हूँ। नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों सिर दर्द। सिर क्यों दुखता है पता है? खुद को दोष देने की वजह से। अगर आपका सिर दुख रहा है तो थोड़ा रुकिए और सोचिए कि मेरी कहाँ गलती हुई है। अगर उसका कारण समझ में आ गया तो खुद को तुरंत जल्दी से दिल से माफ़ कर दीजिए। लेखिका कहती है अगर सिर दर्द मानसिक है तो खुद को सच्चे दिल से माफ़ करने से आपका सिर दर्द तुरंत रुक जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों गले की समस्या। गला यानी कि खुद के बारे में बताने का, खुद को एक्सप्रेस करने का, खुद को क्या चाहिए ये मांगने का प्रतीक है। अगर गले में कुछ बीमारी हो रही है तो समझना हमने ये समझ कर लिया है कि मैं किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए लायक नहीं हूँ, यह निगेटिव विचार हमने कर लिया है। गले में सूजन है तो गुस्सा ही उसका कारण है, और अगर सर्दी भी है तो समझना मन में कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा है। गले के लिए पॉजिटिव अफर्मेशन, मैं खुलकर बोल सकता हूँ, मैं मेरी भावनाएं आसानी से एक्सप्रेस कर सकता हूँ, मैं हमेशा प्यार से बात करता हूँ। ये अफर्मेशन आप खुद के लिए लेते हो दोस्तों तो बहुत जल्दी से गले की समस्याएं आपकी पूरी तरह से जड़ से ख़त्म होने लगती है। इस किताब के अंत में लेखिका ने सिर से लेकर पैर तक जो भी हमारे पार्ट्स है उनमें जो जो बीमारियां होती है वो बीमारियां किस निगेटिव विचारों की वजह से होती है ये दिया है, और उन बीमारियों को कौन से पॉजिटिव विचार ठीक करते हैं, कौन से पॉजिटिव विचार हमें करने चाहिए, उसकी पूरी लिस्ट दी है ए से लेकर जेड तक के। अंत में लेखिका कहती है कि सभी बीमारियों के दो ही मूल कारण होते हैं, डर और क्रोध। अगर इन्हें हम हमारे मन से बाहर फेंक देते हैं तो हमारे शरीर के सारे अंग सुचारू रूप से काम करने लग जाते हैं। दोस्तों ये जो किताब है ये आप जरूर पढ़ना, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी इसे खरीद सकते हो। लेकिन ये अद्भुत किताब है दोस्तों। वो सारी बीमारियां अगर मैं आपको बताने लग जाऊं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन कोई पर्टिकुलर बीमारी आपको बार-बार सता रही है तो ये किताब आपके लिए अमेजिंग सोर्स है दोस्तों हील करने के लिए। तो इस किताब को जरूर पढ़िएगा। ये वीडियो मेरा कैसे लगा मुझे जरूर बताना। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में एक बहुत पावरफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।